So hello friends, welcome to learn services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं Wealth Tax के बारे में। एज ऑफ नो काफी चर्चा में है और ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में चर्चा में है। Wealth Tax को अभी हाल ही में ब्राजील ने प्रपोज किया है और देखा जाए तो दुनिया की कई सारी कंट्रीज ने Wealth Tax को अप्लाई करने के लिए सपोर्ट भी किया है। भारत में लागू हो सकता है, नहीं हो सकता, भारत में इसकी क्या हिस्ट्री रही है इसके बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन साथ में इसके फायदे और नुकसान क्या हो सकते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो यहाँ पर न्यूज़पेपर ने दिखाया है कि चूंकि ब्राज़ील ने भी हाल ही में प्रपोज किया है और ब्राज़ील का प्रपोजल इसलिए भी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ब्राज़ील, ब्राज़ील के पास वर्तमान में जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, तो ब्राज़ील के द्वारा जो भी पॉलिसी सजेस्ट की जाती हैं वो काफ़ी न्यूज़ में रहती हैं। अब देखा जाए तो जी ट्वेंटी के बारे में पता होगा कि जी ट्वेंटी डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज का एक ग्रुपिंग है जो एज ऑफ नाउ पूरी दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुपिंग माना जाता है। तो यहाँ पे कांग्रेस ने पीएम मोदी से पूछा है कि आप अपना जो पोजीशन है Wealth Tax के बारे में क्लियर करिए, बिकॉज प्रेजेंट टाइम में ब्राजील के द्वारा प्रपोज किया है, बहुत सारी कंट्रीज द्वारा सपोर्ट भी किया गया है। तो यहाँ पर ये समझना आपको जरूरी है कि Wealth Tax जो लगाए जाने की बात हो रही है वो केवल और केवल उन लोगों के ऊपर लगाया जाएगा जिनके पास बिलियन डॉलर से ऊपर का वेल्थ है। बिलियन डॉलर का मतलब हमारे देश की इंडियन करेंसी में यदि आप देखो तो लगभग 8000 करोड़ रुपए से ऊपर का जिनके पास वेल्थ है उनके ऊपर ही Wealth Tax लगाने की चर्चा हो रही है। नाउ यहाँ पे देखिए ब्राजील ने प्रपोज किया है, इसको डिजाइन किया है, लेकिन फ्रेंच इकोनॉमिस्ट हैं जो कि यूरोपियन यूनियन टैक्स ऑब्जर्वेटरी के हैं, गैब्रियल जुकमैन, इन्होंने सजेस्ट किया है कि जिन लोगों के पास वन बिलियन डॉलर से ऊपर का वेल्थ है उनके ऊपर दो परसेंट का Wealth Tax लगाया जाना चाहिए। यदि बात करें इंडिया की तो भारत ने भी 2015 के पहले Wealth Tax लगाया था, जिनकी इन, जिनकी पास जो वेल्थ है 30 लाख से ऊपर का यदि वेल्थ है तो उनके ऊपर एक परसेंट का Wealth Tax लगाया जाता था, लेकिन 2015 के बाद इसको बंद कर दिया गया। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ऐसा नहीं कि हमारे देश में इसकी, इसको बंद करने के बाद कोई नई चीज़ स्टार्ट नहीं की गई। हमारे देश में ऑलरेडी सरचार्ज लगाया जाता है, लगाया जाता है, लेकिन that is the form of tax actually, तो वो बेसिकली इनकम में होता है। अब देखिए यहाँ पर यदि हम बात करें हमारे देश में ये सवाल उठता है कि भाई कितने लोग ज़्यादा पैसे कमाते हैं, हमारे यहाँ इनकम कंसंट्रेशन कहाँ पे ज़्यादा है। तो आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है, लुक एट दिस वन, ये पिरामिड आपको दिखाया जा रहा है जिसमें जो टॉप पिरामिड में जो टॉप लोग बैठे हुए हैं, टॉप वन परसेंट एलोन, टॉप वन परसेंट जो लोग हैं हमारे देश में, उनके पास हमारे देश की टोटल इनकम का बाईस दशमलव छह परसेंट हिस्सा है। मतलब समझो एक चौथाई हिस्सा अकेले हमारे देश के चुनिंदा एक परसेंट लोगों के पास में है। दूसरा, टॉप टेन परसेंट लोगों की यदि हम बात करें तो उनके पास पूरे देश के इनकम का 57.7%, यदि राउंड ऑफ 60% आपको, तो टॉप टेन परसेंट के पास पूरे देश की 60% इनकम उनके पास में है। हमारे संविधान का जो directive principle of state policy है वो भी कहता है कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ हमें नहीं होने देना है। तो यहां पे कहीं ना कहीं ये चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। यदि बॉटम 50 परसेंट की बात करो तो उनके पास केवल 15 परसेंट इनकम ही है पूरे देश की। तो कहीं ना कहीं ये कंसर्न क्रिएट करता है ना सिर्फ इंडिया में बल्कि पूरी दुनिया में। आप देखोगे ग्लोबल वेल्थ रिपोर्ट के हिसाब से सजेस्ट किया गया है कि वन मिलियन डॉलर से ऊपर का वेल्थ रखने वाले लोग पूरी दुनिया में केवल 1.2 परसेंट है। मतलब कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ पूरी दुनिया में है। देखा जाए तो इसके चलते यहाँ पर Wealth Tax को प्रपोज किया गया है। अब देखिए यहाँ पर ये महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत में बिलियन डॉलर से ऊपर का वेल्थ रखने वाले लोग 167 है। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये बोला जा रहा है कि 2 परसेंट Wealth Tax लगाया जाता है उनके ऊपर, तो इससे 1.5 लाख करोड़ रुपीस जनरेट होंगे हर साल, जो कि हमारी अर्थव्यवस्था का 0.5 परसेंट है और ये बहुत बड़ा परसेंटेज है। इससे आप डिफरेंट डिफरेंट जितनी भी हम कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, उससे कहीं ना कहीं काफ़ी मदद मिल सकती है। दूसरी बात यहाँ पे आप देखेंगे इस चीज़ को ब्राज़ील ने इनिशिएट किया है, ये बात सच है। ब्राज़ील का इनिशिएशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पहले बता चुका हूँ इनके पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है। इसको France, Spain, South Africa, Germany ऐसी बहुत सारी कंट्रीज ने प्रॉपर तरीके से सपोर्ट भी किया है। और इवनली पूरी दुनिया में यदि टू परसेंट का ये लगाया जाएगा, पूरी दुनिया में एज ऑफ नो लगभग तीन हज़ार ऐसे लोग हैं जिनके पास बिलियन डॉलर से ऊपर का वेल्थ है, उनके ऊपर यदि ये Wealth Tax लगाया जाता है तो तकरीबन 250 बिलियन डॉलर एनुअल मतलब सालाना जनरेट होगा, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी इकोनॉमी को जनरेट करेगा। Now look at this one, यहाँ बहुत सारी कंट्रीज, जर्मन फाइनेंस मिनिस्टर हैं, यूएस ट्रेजरी सेक्रेटरी हैं, इन्होंने इसके बारे में अपोज भी किया है। अब देखा जाए तो यहाँ बहुत सारी कंट्री सपोर्ट कर रही हैं, कुछ कंट्री अपोज करेंगी, सिंपल सी बात है। यदि अब बात करें हमारे भारत में यदि Wealth Tax लगाया जाता है तो ये बर्डन, यदि आप चूंकि हमारे इंडिया में थोड़ी कम्युनिटी वाइज डिस्कशन ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो यहाँ पे चार कम्युनिटीज़ हैं, अनरिजर्व, ओबीसी, एससी, एसटी, यहाँ पे यूसी अनरिजर्व की बात कर रहे हैं बेसिकली अनरिजर्व कास्ट। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे हमारे देश का जो बिलियन डॉलर वेल्थ रखने वाले लोगों में से लगभग 90 परसेंट, एट्टी नाइन्टी परसेंट जो लोग हैं वो अनरिजर्व कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये पूरा का पूरा ये दिया हुआ है। ओबीसी कम्युनिटी के लोग लगभग 10 से 20 परसेंट के आसपास हैं, एससी एसटी की संख्या लगभग नगण्य है, इनके पास बिलियन डॉलर रखने वाले वेल्थ रखने वाले लोग बहुत कम हैं। तो ऑब्वियस सी बात है ये पॉलिसी इंप्लीमेंट होती है तो इससे सबसे अधिक बर्डन अनरिजर्व कम्युनिटी को आएगा। ऑब्वियस सी बात है चूंकि अनरिजर्व कम्युनिटी के पास आज से नहीं हिस्टोरिकल तरीके से बहुत सारा वेल्थ रहा है, बहुत सारे जो राजा रजवाड़े हैं वो भी अनरिजर्व कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है the major burden will be applied in the unreserved community.
तो ये Wealth Tax की यदि हम बात करें तो यहाँ पे वेल्थ कंसंट्रेशन में एक और महत्वपूर्ण डेटा दिखाया गया है, जहाँ पे हालांकि ये पॉलिसी जो है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के द्वारा ये डेटा लाया गया है, जिसमें कार ऑनरशिप के बारे में दिखाया गया है। तो हालांकि इनके ऊपर Wealth Tax नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी एक जनरल डेटा बताया जा रहा है कि हमारे देश में किस तरह से इनकम इनइक्वलिटी देखने के लिए मिलती है। रीजन वाइज भी बिहार में आप देखेंगे केवल दो परसेंट हाउस होल्ड, दो परसेंट घर ऐसे हैं जिनके पास कार है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे ये वेस्ट बंगाल की कंडीशन भी काफ़ी क्रिटिकल है, उड़ीसा, इसके बाद आगे जाओगे आंध्र प्रदेश, ये स्टेट ऐसे हैं जो काफ़ी बैकवर्ड हैं, यहाँ पर लोगों के पास वेल्थ काफ़ी कम है। अपार्ट फ्रॉम दैट यदि आप देखोगे यहाँ पे गुजरात, यहाँ पे इनके पास काफ़ी वेल्थ है, 10.9% घर ऐसे हैं जिनके पास फोर व्हीलर है, मतलब उनके पास कार है। मध्य प्रदेश में भी 5.3% लोगों के पास में, राजस्थान में 8.2%, उत्तर प्रदेश 5.5%, यहाँ पे पंजाब, हरियाणा आप जाओ, हिमाचल प्रदेश जाओ, यहाँ पे लोग काफ़ी वेल्दी हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे रीजनल इनइक्वलिटी भी देखने के लिए मिलती है। तो ये रहा हमारा ये टॉपिक Wealth Tax के बारे में। आपके ओपिनियन क्या है, क्या हमारे देश में Wealth Tax वाकई लगाना चाहिए, आपकी इसमें क्या राय है, आप जरूर नीचे कमेंट करके बताएं। मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। लेकिन हाँ, एक चीज़ कहना चाह रहा था मैं आपसे, Wealth Tax लगाने के नेगेटिव पॉइंट क्या है। नेगेटिव पॉइंट ये बात सही है कि यदि Wealth Tax लगाता है तो जो बिलियन डॉलर वेल्थ रखने वाले लोग हैं कहीं ना कहीं डिमोरलाइज होंगे। ऑब्वियस सी बात है, यदि हम हमारे देश में देखें तो हमारे देश में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो चुनावी चंदा बड़ी मात्रा में लेती हैं, खास तौर से वेल्दी लोगों से, तो वो डेफिनेटली थोड़ा हेजिटेट करेंगी। बट ऑब्वियस बात है जो कि ऑलरेडी वो कई कई करोड़ रुपए ऑलरेडी उनसे ऐंठ लेते हैं चुनाव के नाम पे, तो कहीं ना कहीं वहां पे उनके ऊपर बड़ा प्रेशर होगा। तो इसके बारे में आपकी राय क्या है, आप नीचे कमेंट करके बताएं। मुलाकात करते हैं फिर, तब तक के लिए bye and take care, that's all, thank you.